नमामि सद्गुरुं शांतम सच्चिदानंद विग्रहम पूर्ण ब्रह्म परानंदम ईशमालंदिवल्लभम। प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के स्टूडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर चंदन कुमार मिश्र, सहायक आचार्य वेद विभाग, श्री जगन्नाथ संस्कृत विश्वविद्यालय, पुरी, उड़ीसा से। आज हम सब उच्चतर माध्यमिक कक्षा के पाठ्यक्रम वेदाध्ययन के विषय में कुछ चर्चा आपके सामने कर रहे हैं। यह वेदाध्ययनम पाठ्यक्रम के अंतर्गत पुस्तक क्रमांक दो है और इसका पंद्रहवां पाठ अग्निसूक्तम आपके सामने प्रस्तुत है। ऐसा है, भारतीय संस्कृति में धर्म और अधर्म के निर्णय के लिए, कर्तव्य और अकर्तव्य के निर्णय के लिए वेद ही परम प्रमाण के रूप में स्वीकृत किए गए हैं मनीषियों के द्वारा, ऋषियों के द्वारा। पुनः विश्व ज्ञान के गंगा, विश्व ज्ञान गंगा के आदि स्रोत वेद को कहे जाते हैं। वैदिक वांग्मय में समाज कल्याण के लिए सभी पक्ष उपस्थित मिलते हैं। विश्व का कल्याण कैसे हो, विश्व में व्याप्त असामाजिक तत्वों का निवारण कैसे हो, इन सभी का उपाय वेदों में प्राप्त होता है। और संपूर्ण विश्व साहित्य में वेदों का स्थान सर्वोन्नत है, सबसे ऊंचा वेदों का स्थान माना गया है। भारत ही नहीं अपितु भारत के बाहर के विद्वानों ने भी वेदों की महिमा का मुक्त कंठ से गान किया है। सभी धर्मों का मूल वेद ही कहे जाते हैं, जैसा कि मनुस्मृतिकार आचार्य मनु ने कहा कि स वेदोखिलो धर्ममूलम और सर्वज्ञानमयो हि सः। इस प्रकार वेदों की महिमा का गान अनेकानेक महर्षियों ने अपने अपने भाषा में मुक्त कंठ से किया है। वेद आचार्य सायण वेद का परिचय लिखते हैं, इष्ट प्राप्त्यनिष्ट परिहारयोः अलौकिकम उपायम यो वेदयति स वेदः। अर्थात इष्ट की प्राप्ति, अभीष्ट की प्राप्ति और अनिष्ट का निवारण, अविघ्नों का निवारण बताने वाला, अलौकिक उपायों को बताने वाला, इष्ट की प्राप्ति के और अनिष्ट के परिहार के लिए अलौकिक उपायों को बताने वाले वेद कहे गए हैं। यह आचार्य सायण ने अपने वेद भाष्य भूमिका में वेदों का परिचय संक्षिप्त रूप में लिखा है।
महर्षि आपस्तंभ, वो भी एक महर्षि हैं, विद्वान हैं। उन्होंने वेदों के परिचय के बारे में लिखा, मंत्र ब्राह्मणयोर्वेद नामधेयम। अर्थात वेद, मंत्र और ब्राह्मणात्मक मिश्रित स्वरूप का नाम है। वेद स्वरूप से दो प्रकार के हैं, एक मंत्र रूप और दूसरा ब्राह्मण रूप। जैसा कि आपस्तंभ का वाक्य मैंने आपको बताया, मंत्र ब्राह्मणयो वेद नामधेयम। मंत्र रूप में और ब्राह्मण रूप में भी पुनः पुनः अवान्तर भाग किए हुए हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं, मंत्र रूप में पुनः चार भाग किए हुए हैं, जिसको हम चारों वेदों की संहिताओं के नाम से जानते हैं। सबसे पहला ऋग्वेद संहिता, पुनः यजुर्वेद संहिता, पुनः सामवेद संहिता और इसके पश्चात अथर्ववेद संहिता। ऐसा मंत्र भाग में चार हैं पुनः। इसके पश्चात हम चर्चा करते हैं ब्राह्मण रूप जो वेदों का था। ब्राह्मण भाग में भी अवान्तः तीन भाग किया हुआ है, अंतः भाग हैं इनके तीन। पहले तो ब्राह्मण, ब्राह्मणम, आरण्यकम और उपनिषद। ये मंत्र और ब्राह्मणात्मक वेद का संकलित स्वरूप है, जिसमें हम देख पाए चार संहिताएँ वेदों की और ब्राह्मण आरण्यक उपनिषद। चारों ही संहिताओं का स्वरूप पुनः विभिन्न विभिन्न महर्षियों ने पृथक पृथक बतलाया है। ऋग्वेद में देवताओं की स्तुतियों का बृहत वर्णन प्राप्त होता है, जैसा कि ऋच्यते स्तूयते अनया ऋक, ऐसा विद्वानों ने इसकी परिभाषा बतलाई है, जिसमें देवताओं से संबंधित स्तुतियाँ प्राप्त होती हों, ऐसे ऋचाओं का समुदाय ऋग्वेद कहलाता है। वस्तुतः विश्व साहित्य में सबसे प्रथम ग्रंथ का नाम ऋग्वेद है। ऋग्वेद सभी वेदों में भी अग्रगण्य है और विश्व साहित्य के प्रथम ग्रंथ की उपाधि को प्राप्त करता है। और मंत्र की दृष्टि से भी चारों ही वेदों में ऋग्वेद का स्थान सर्वोत्तम है, सबसे ऊंचा स्थान ऋग्वेद का है। सबसे ज्यादा मंत्र संख्या ऋग्वेद में प्राप्त होते हैं। दस हजार पाँच सौ अस्सी कुल मंत्रों की संख्या ऋग्वेद में प्राप्त होती है। उसी क्रम में पुनः यजुर्वेद का स्थान आता है। यजुर्वेद भी दो भाग में बटे हुए हैं, शुक्ल और कृष्ण के नाम से, जिसमें शुक्ल यजुर्वेद की पंद्रह शाखाएँ रही हैं और कृष्ण यजुर्वेद की छियासी शाखाएँ रही हैं। वर्तमान में कलिकाल के प्रभाव से अधिकतर शाखाओं का लोप हो गया है। अध्ययन अध्यापन की प्रणाली लुप्त प्राय होने के साथ ही अनेक शाखाओं का लोप वर्तमान में कलिकाल के प्रभाव से हो हो गया है। वर्तमान में यजुर्वेद में शुक्ल यजुर्वेद जो है उसकी केवल अध्ययनाध्यापन परंपरा में दो ही शाखाएं बची हुई हैं, एक काण्व शाखा और दूसरी माध्यन्दिनी शाखा, जिसको वाजसनेय शाखा भी बोला जाता है। उसी प्रकार यजुर्वेद का जो दूसरा भाग है, कृष्ण यजुर्वेद, उसकी भी तीन शाखाएँ वर्तमान में अध्ययनाध्यापन की परंपरा में अधिकतर रूप से उपलब्ध होते हैं। पहला तैत्तिरीय शाखा, मैत्रायणी शाखा और कठ शाखा। इस क्रम से कृष्ण यजुर्वेद की अध्ययनाध्यापन परंपरा वर्तमान में प्रचलित है। पुनः सामवेद के क्रम में आते हैं। सामवेद की भी तीन शाखाएँ उपलब्ध हैं। सामवेद की तीन शाखाओं में कौथुम शाखा, जैमिनीय शाखा और राणायनीय शाखा, ये तीन शाखाएँ सामवेद से संबद्ध वर्तमान में अध्ययनाध्यापन की परंपरा में प्रचलित है। और इसी क्रम से अथर्ववेद के बारे में वर्तमान में केवल अथर्ववेद की एक शाखा उपलब्ध होती है, जिसका अध्ययनाध्यापन की परंपरा में प्रचलित है। उसमें भी सबसे ज़्यादा अथर्ववेद की शौनक शाखा का प्रचलन प्रायः भारतवर्ष में हो रहा है। इतोपि और दूसरी शाखा जो है पैप्पलाद शाखा, उसका भी अध्ययन अध्यापन पर चल रहा है, किंतु जिस प्रकार शौनक शाखा की अध्ययन की व्यवस्था भारत में है, उस प्रकार पैप्पलाद शाखा की अध्ययन व्यवस्था भारत में उतने विकसित तौर पर नहीं है, किंतु फिर भी कुछ कुछ उत्कल प्रांत में पैप्पलाद शाखा की भी अध्ययनाध्यापन चल रही है। तो ये चार वेद जिनकी शाखाओं के बारे में आपको बताया गया, इनके सभी वेदों की अनेक शाखाएँ प्राचीन काल में उपलब्ध रही। एक महर्षि पतंजलि जो कि व्याकरण शास्त्र के निष्णात विद्वान हैं, उन्होंने अपना ग्रंथ लिखा व्याकरण महाभाष्यम। व्याकरण महाभाष्य के पशुपसान्निक खंड में उन्होंने वेदों की शाखाओं का उल्लेख उनके काल में किया। ऋग्वेद के लिए वे लिखते हैं एक विंशतिधा बाह्वृचम, अर्थात 21 शाखाएँ ऋग्वेद की उनके काल में उपस्थित रहीं। उसी प्रकार यजुर्वेद के लिए लिखते हैं एक शतम अध्वर्यु शाखा, 101 अध्वर्यु नाम यजुर्वेद, यजुर्वेद की 101 शाखाएँ पतंजलि के काल में उपलब्ध रहीं। और सामवेद के लिए उन्होंने लिखा सहस्रवर्त्मा सामवेद, सामवेद की 1000 शाखाओं का उल्लेख उन्होंने अपने ग्रंथ में सविधि किया है। अथर्ववेद के क्रम में वे लिखते हैं नवधाथर्वणो वेदः, अर्थात अथर्ववेद की नौ शाखाएँ, नौ प्रकार के अथर्ववेद उस समय उपलब्ध रहीं। किंतु जैसा मैंने आपको पहले कहा कि कलिकाल के प्रभाव से अध्ययन और अध्यापन की परंपरा लुप्त हो जाने के कारण इन सभी शाखाओं में से कुछ शाखाएँ ही जो कि अंगुलियों में गिनी जा सकती है, ऐसी शाखाएँ ही हमारे सामने बची हैं जिनका अध्ययन अध्यापन भारत में चल रही है।
और इन्हीं वेदों के क्रम से ही ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद भी पृथक पृथक सभी वेदों की शाखाओं से संबद्ध अलग अलग हैं। आरण्यक भी अलग अलग हैं, उपनिषद भी पृथक पृथक हैं और ब्राह्मण भी सभी वेदों के पृथक पृथक मिलते हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, आचार्य सायण का मत उन्होंने लिखा इष्ट प्राप्त्यनिष्ट परिहारयो अलौकिकम उपायम यो वेदयति स वेदः। अर्थात इष्ट की प्राप्ति का और अनिष्ट के निवारण का अलौकिक उपाय जो बताता हो, ऐसा शास्त्र वेद है। और वेदों के अतिरिक्त ऐसी कोई भी ऐसा शास्त्र नहीं है जो इष्ट प्राप्ति और अनिष्ट परिहार के अलौकिक उपायों को बताए। ऐसा आचार्य सायण ने अपने ज्ञान के अनुसार वेदों का परिचय उपलब्ध किया है। अब आगे बढ़ते हैं। महर्षि याज्ञवल्क्य और महर्षि मनु ने भी वेदों की भूरी प्रशंसा किया है। सर्वज्ञानमयो हि सः, ऐसा महर्षि मनु का प्रमाण प्राप्त होता है। महर्षि याज्ञवल्क्य का भी प्रमाण हमें प्राप्त होता है। अर्थात वेद सभी ज्ञान के आधार हैं, वेद में सभी ज्ञान उपस्थित हैं। देखिए लिखा है, वेदाः सर्वेषां ज्ञानानाम आधारभूताः सन्ति। वेद जो हैं सभी ज्ञान परंपरा के आधारभूत हैं, अर्थात वेदों से ही विश्वज्ञान गंगा निस्सरित होती है। तत्र चतुर्षु वेदेषु ऋग्वेदः प्रप्रथमं ज्ञानकांडत्वात्। ऋग्वेद जो है सबसे प्रथम, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, ऋग्वेद सबसे प्रथम वेद में गणना की जाती है ऋग्वेद की, और यह ज्ञान कांड के रूप में उपस्थित होता है। तीन कांडों के रूप में वेदों की उपस्थिति हमारे सामने होती है, ज्ञान कांड, उपासना कांड और कर्मकांड, जिसमें ऋग्वेद ज्ञान कांड के रूप में हम सबके बीच उपस्थित है। अध्ययनाध्यापन की परंपरा में ऋग्वेद को ज्ञान कांड के रूप में स्वीकृत किया गया है। ऋग्वेदे स्तुतिपराणाम मंत्राणाम संकलनमस्ति, अर्थात ऋग्वेद में देवताओं की स्तुतियों से संबंधित मंत्रों का संकलन प्राप्त होता है। तत्र सर्वप्रथमं सूक्तम अग्निसूक्तम इति। ऋग्वेद में जैसा कि बताया गया कि देवताओं से संबंधित स्तुतियों का संकलन है, सूक्त के रूप में वे स्तुतियां हम सभी को प्राप्त होती हैं, जिसमें सबसे पहला सूक्त, सर्वप्रथम सूक्त अग्निसूक्त के नाम से विख्यात है। इस अग्निसूक्त में अग्निदेवता की स्तुति की गई है और अग्नि के लिए आचार्य यास्क ने अपने निरुक्त नामक ग्रंथ में लिखा, अग्नि पृथ्वी स्थानीय, अग्नि पृथ्वी स्थानीय देवता हैं, पृथ्वी के सबसे निकटवर्ती देवता अग्नि को कहा गया है। ऐसा आचार्य यास्क ने अग्नि के लिए प्रमाण उपस्थित किया। वेदेस्य बहु प्रसिद्धि, अर्थात ऋग्वेद में इसकी बहुत प्रसिद्ध, ऋग्वेद ही नहीं अपितु संपूर्ण वेदों में, तथापि ऋग्वेद में सर्वाधिक इसकी प्रसिद्धि प्राप्त होती है। प्रायः ऋग्वेद में 200 सूक्तों में अग्नि की स्तुति प्राप्त होती है। सबसे प्रथम सूक्त में नौ मंत्र के रूप में अग्नि सूक्त बताया गया है। आचार्य सायण के मत से अग्निदेवता अत्यंत विविध गुणों से समलंकृत होते हैं। आचार्य सायण का भाष्य ऋग्वेद में सबसे प्रथम प्राप्त होता है। इस सूक्त में हम अग्नि सूक्त से संबंधित मंत्रों के संदर्भ में आचार्य सायण के मत को हम पढ़ेंगे। इस पाठ के कुछ उद्देश्य हैं। अग्नि सूक्त को पढ़ने से सूक्त में उपस्थित जो मंत्र संकलन है, मंत्र समुदाय हैं, इनका मूल पाठ कैसे होता है यह आपको समझ में आएगा। सूक्त स्थानाम मंत्राणाम संहिता पाठम ज्ञास्यति। पुनः सूक्ते विभिन्नानां मंत्राणाम अर्थावगमनं भविष्यति। सूक्त में जो अनेकानेक मंत्र हैं अग्निसूक्त से संबंधित, उनके अर्थावबोध, उनके अर्थों का ज्ञान हमें होगा। अग्निसूक्त में अग्नि का वर्णन जिस प्रकार से किया गया है उस प्रकार से हमें सटीक ज्ञान प्राप्त होगा अग्निदेव के विषय में। पुनः लिखा है अग्नेः कार्यस्य ज्ञानम भविष्यति। अग्नि के कार्य का ज्ञान भी हमें सम्यक रूप से होगा। अग्नि का कार्य क्या क्या है, अग्नि देवताओं के लिए क्या कार्य करते हैं, मनुष्यों के लिए क्या कार्य करते हैं, इन सब का ज्ञान हमें अग्निसूक्त के अध्ययन से मिलता है। सबसे पहले देखिए, कीदृशः अग्निः स्तुत्या भवति इत्यपि ज्ञास्यति। कैसी अग्नि की स्तुति ऋग्वेद में की गई है, अग्नि के स्वरूपों का भी ज्ञान हमें, उनके स्तुतियों के स्वरूपों का भी ज्ञान हमें इसके अध्ययन से प्राप्त होगा। पुनः वैदिक शब्दान ज्ञातुम शक्नुयात्, अर्थात अग्निसूक्त में जो जो वैदिक शब्दों का प्रयोग हुआ उन वैदिक शब्दों के विषय में हमें जानकारी प्राप्त होगी। और सूक्त स्थानाम मंत्राणाम व्याख्यानम कर्तुम समर्थो भवेत्। इसके अध्ययन से आप सूक्त में जो मंत्र हैं उन मंत्रों की व्याख्या करने में समर्थ होंगे, अर्थात मंत्रों का सरलार्थ आपको प्राप्त होगा, आप मंत्रों के पदों का अर्थ समझ पाएंगे और स्वयं इन मंत्रों की व्याख्या के लिए आप तत्पर हो पाएंगे। इस अग्निसूक्त का सर्वप्रथम मंत्र आप सबके सामने उपस्थित है। यह मूल मंत्र मैं पढ़ता हूँ, उसके पश्चात इसका पदपाठ मेरे द्वारा पढ़ा जाएगा, फिर इसका अर्थ भी आपको बताया जाएगा। मूल मंत्र है हरि ओम अग्निमीड़े पुरोहितं यज्ञस्य देवमृत्विजं होतारं रत्नधातमं यह अग्निसूक्त के प्रथम मंत्र का मूल संहिता पाठ हुआ। इसके पश्चात पदपाठ का क्रम आता है। ओम अग्निम ईड़े पुरः हितम यज्ञस्य देवम ऋत्विजम होतारम रत्नधातमम। इस प्रकार मूल मंत्र के पदों का पाठ किया गया। यह पद पाठ है। इसके पश्चात हम इस मंत्र के अर्थ की ओर जाते हैं। मंत्र में कहा गया, यज्ञस्य अर्थात यज्ञ के अग्निमीड़े पुरोहितम यज्ञस्य देवम ऋत्विजम पुरोहितम यज्ञस्य, अर्थात यज्ञ का यह अग्नि पुरोहित है। मंत्र में अग्नि की स्तुति यजमान करता है, वह कहता है कि मैं अग्नि की स्तुति करता हूँ। अग्निम ईड़े, ईड़ स्तुतौ धातु है, प्रार्थना परक धातु है, ईड़ धातु, ईड़े उत्तम पुरुष के एक वचन का रूप है। प्रार्थना करोमि, ऐसा अर्थ निकलता है संस्कृत भाषा में। मैं अग्नि की स्तुति करता हूँ। कैसी अग्नि की स्तुति करता हूँ? तो अग्नि का स्वरूप बताता है यजमान, कहता है यज्ञस्य पुरोहितम, जो अग्नि यज्ञ के पुरोहित हैं। और कहा देवताओं के होता हैं, देवताओं के होता नाम आह्वानम करोति इति होता, जो देवताओं का आह्वान करता है वह होता कहलाता है। तो देवता यज्ञों में देवताओं को बुलाने के लिए अग्नि का स्थान है। सबसे पहले अग्नि उपस्थित होते हैं और अग्नि सभी देवताओं को आह्वान करते हैं यज्ञादि कर्म में। ऐसे देवताओं के होता रूप ऋत्विक जो है और यज्ञ के जो पुरोहित हैं ऐसे। और फिर कहें रत्नधातमम, बहुत सारे रत्नानि दधाति धारयति तम रत्नधातमम, जो विविध रत्नों को धारण करते हैं। कैसे रत्नों को? तो विविध याग के फल रूपी रत्नों को जो विशेष रूप से धारण किए हुए हैं, ऐसे अग्नि की मैं स्तुति करता हूँ। ये यजमान के द्वारा स्तुति इस प्रकार अग्नि की की गई है। पुनः आप देखिए, अग्निम ईड़े पुरोहितम यज्ञस्य देवम ऋत्विजम। कहा अग्निम ईड़े, अग्नि की स्तुति करता हूँ। किस अग्नि की, कैसी अग्नि की? तो कहे पुरोहितम यज्ञस्य, यज्ञ के जो पुरोहित हैं, यज्ञ के साधन करने में सर्वथा तत्पर रहते हैं, ऐसे यज्ञ के पुरोहित। फिर कहा होतारम रत्नधातमम, यज्ञस्य देवम होतारम रत्नधातमम। देवम होतारम, जो देवताओं के होता रूप में, देवताओं को बुलाने वाले हैं, ऐसे अग्नि की स्तुति हम करते हैं। फिर कहे रत्नधातमम, जो विभिन्न याग फल रूप रत्नों को विशेष रूप से धारण करते हैं, ऐसे अग्नि को हम स्तुति करते हैं, ऐसी अग्नि की हम प्रार्थना करते हैं। तो अग्निम ईड़े पुरोहितम यज्ञस्य देवम ऋत्विजम होतारम रत्नधातमम। इस प्रकार इस संपूर्ण मंत्र का अर्थ हमें इस अग्निसूक्त के प्रथम मंत्र में प्राप्त होता है। इसी प्रकार हम आगे के भी मंत्रों का पुनः अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।